प्रिये चात्रो, नमस्कार, NCRT गड़ित कक्छा दस्मी में आपका स्वागत है, आज हम लोग प्रिश्णाबली 8.1 का प्रश्ण क्रमांग 3 हल करेंगे, तो आईए सबसे पहले प्रश्ण पढ़ देते हैं, इसमें दिया गया है साइन ए बराबर 3 बटे 4, हो तो कॉस ए और 10 A के मान गयाद कीजिए, तो यहां पर हमें साइन A बराबर दिया गया है 3 बटे 4, और हमें गयाद करना है कॉस A और 10 A, तो सबसे पहले जो हमें दिया गया है, हम उसी को लिख लेते हैं, हमें दिया गया है साइन A बराबर 3 बटे 4, तो आईए सबसे पहले हम इसी को लिख ल तो यहाँ पर जो पहला बॉक्स होता है वो साइन बताता है जो दूसरा बॉक्स होता है ये कॉस बताता है और ये जो तीसरा बॉक्स होता है ये टैन बताता है तो यहाँ पर लिखा है साइन तो साइन के लिए हम लिखेंगे लंब बटे करन तो यहाँ पर हम लिखेंगे तो इससे पता चलता है कि लंब जो है वो तीन है और करण जो है वो चार है तो यदि हम चित्र की बात करें तो यहाँ पर हमें चित्र में साउधानी पूरवक एबी सी नाम देना है तो देखिए कैसे देना है यहाँ पर लिखा है साइन ए तो ए दिया गया है इसका मतलब तो जब भी आपको ये इस तरीके से कहा गया है तो आप क्या करें यहाँ पर A नाम दे दे पहले और बाकी B और C कहीं भी दे सकते हैं क्योंकि हमें A जो है वो ठीटा के रूप में दिया गया है तो A जो है ठीटा रहेगा तो इसके सामने की भज़ा ये लंब हो जाएगी तो इसे हम लंब कहेंगे और ये समकॉन बनता है तो इसके सामने की भज़ा ये हो जाएगी करन तो यहाँ पर साइन A लिखा है इसलिए हमने ठीटा A को माना है और इसलिए ठीटा माना है तो इसलिए ये लंब है और समकॉन के सामने की भुजा हमेशा करण होती है तो अब आपको यहाँ पे देखना है कि जब आपने साइन का सूत्र लिखा लंब बटे करण तो लंब कितना आ रहा है? तीन और करण कितना आ रहा है? चार दोनों अनुपात है तो आप डारेक्ट भी लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे अनुपात के रूप में अगर आप इसको X मानोंगे इसको X तो X और X बैसे भी कैंसल हो जाता है तो हम डारेक्ट इसको लिख सकते हैं लंब की जगह पर 3 तो इस चित्र में 8 टीटा माना है इसलिए लंब यहाँ पर आ जाएगा 3 और करन कितना है 4 तो समकॉन के सामने की बुजाई यह हो जाएगी 4 तो इस तरीके से आप चित्र में लिख सकते हैं तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक समकॉन तिर्भुज है जिसमें दो भजाएं हमें दी गई हैं और तीसरी हमें ग्याद करनी है तो इसके लिए हम पाइथागुरस प्रमी लगाते हैं तो जैसा हम लोग पहले भी करते आ रहे हैं चलिए तो हम यहाँ पर लिखेंगे समकॉन तिर्भुज और इसका नाम दे देते हैं A, B, C क्योंकि B बीच में बताना है जहाँ पर टाइंटी है समकॉन तिर्भुज A, B, C में और पाइथागुरस प्रमी लगा देंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे पाइथागुरस प्रमेशे और यह होता है करण का बर्ग बराबर, लंब का बर्ग, धन आधार का बराबर, तो यह हमने लिख लिया इसके बाद हम चित्र की माद्धेम से इसको सॉल्व कर लेंगे चलिए देखते हैं करण कितना दिया गया है, करण यह कहलाता है समकॉन की सामने की भुजा, जो कि AC है, तो AC का मान है चार, तो यहाँ पर आपको लिखना है चार का बर्ग, बराबर के नीचे बराबर, लंब आपको दिया गया है, यह है ठीटा, तो ठीटा के सामने की आगे बढ़ते हैं चार का बर्ग चर्चों के 16 हो जाएगा बराबर की नीचे बराबर और तीन का बर्ग तीन गोड़े तीन यानि की 9 प्लस AB बर्ग इस तरीके से हम लिखेंगे 9 का ट्रांसपर इस तरफ करेंगे यानि पक्छांतर कर देंगे तो 16 यहाँ पर प्लस का 9 है इस तरह पाजाएगा तो माइनस का 9 बराबर में आजाएगा AB बर्ग 16 में से 9 चले जाएगे आपको यहाँ पर घटाना है तो यहाँ पर बचेगा 7 और बराबर में आएगा AB बर्ग इस तरीके से AB बर्ग इसके बाद ये बर्ग हटेगा तो यहाँ पर बर्ग मूल आ जाएगा और ये बर्ग मूल आएगा साथ बराबर A B तो A B का मान जो आपको मिला है वो आ जाएगा साथ तो अब आप यहाँ पर जाके लिख सकते हो अंडर रूट साथ इस तरीके से तो पाइधागुरस पर में लगाने से दो भजाएं दी गई थी और तीसरी हमने ग्याद कर ली है इसके बाद हमें जो ग्याद करना है वो क्वेश्चन में हम देख लेंगे ये चेतर आपको साइट से बनाना है और इसके बाद जो क्वेश्चन दिया गया है उसको देख लेते हैं क्या दिया गया है कॉस ए और टैन ए ये हमें क्वेश्चन में दिया गया है तो सबसे पहले हम निकालेंगे कॉस ए इसमें भी ठीटा ए ही रहेगा तो इसका लंब वही रहेगा जो इसका भी लंब है और इसका भी तो चलिए कॉस A और टैने निकाल लेते हैं तो यहाँ पे हम लिखेंगे इसलिए कॉस A बराबर और कॉस A का फॉर्मूला हम यहाँ इस वाले फॉर्मूले से निकाल लेते हैं ये sign का box होता है और ये cost का box है तो cost का होता है आधार बटे करण तो ये मैंने सबसे पहले आपको बताया था कि इसको याद कर लेना है आधार बटे करण तो यहाँ पे हम लिखेंगे आधार बटे करण चलिए अब आधार देख लेते हैं कितना है तो ये चित्र से पता चलेगा कि आधार कितना है इसलिए हम चित्र को यहाँ पी देख लेते हैं आधार है करणी साथ क्योंकि A है A ठीटा की तरह काम करेगा इसलिए लंब ये बताएगा तो आधार फिर यही रहेगा तो यहाँ पर करनी 7 आधार हो जाएगा और करन जो है वो 4 रहेगा तो इस तरीके से cos A आ जाता है अब हम ग्याद करेंगे 10 A जो question में पूछा गया है तो हम यहाँ पर लिखेंगे 10 A और 10 का formula हम इस वाले formula से निकाल लेंगे sin cos 10 यानि लंब बटे आधार चलिए इसको हम लिखेंगे लंब बटे आधार इसके बाद लंब देख लेते हैं कितना दिया गया है यह लंब है चुकि यह ठीटा की तरह काम करेगा इसका भी A ठीटा है तो इसके सामने की भजा यह हो जाएगी लंब जो की 3 है और आधार है करनी 7 तो 3 बटे करनी 7 यह कौस A और टैने दोनों आंसर आ जाते हैं आप चाहें तो इसका परिम्यकरन भी कर सकते हैं यानि अंडर रूट 7 बटे अंडर रूट 7 तो इसका और आगे हल हो जाएगा तीन का करनी साथ मैं करोगे तो आएगा तीन करनी साथ और ये करनी साथ करनी साथ साथ बाहर आ जाएगा ये भी आंसर हो सकता है तो इस तरीके से आपको ये प्रिशनिक रमांग तीसरा कर लेना है और इसका चित्र भी बना लेना है आप चाहें तो इसे note भी कर सकते हैं और इसके लिए पहला sort है इसके बाद आप यहां से इसको video को pause करके आप इसे note कर सकते हैं इसके बाद यह रहा और साथ में यह चित्र भी आप इस तरीगे से इसोग भी बना सकते हैं Thank you